और ये तस्वीरें इस वक्त आप देख रहे हैं सीधे Germany से, जहां पर Germany में आगमन हो चुका है, Berlin में पहुंच चुके हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और तीन दिवसीय यूरोपीय देशों का दौरा है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का और इस वक्त Germany में उनका आगमन हो चुका है। वहां पर तमाम जो बड़े अधिकारी हैं वो उनके स्वागत के लिए पहुंचे हुए हैं। साथ साथ कई भारतीय प्रवासी भी वहां पर जो बड़े ओहदे पर हैं वो भी उनके स्वागत के लिए वहां पर पहुंचे हुए हैं और सबका अभिनंदन स्वीकार करते हुए, सेना प्रमुखों का अभिनंदन स्वीकार करते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अब आगे बढ़ रहे हैं और Berlin में आज मुलाकात होगी ओलाफ शोल्स के साथ, जो कि Germany के नए चांसलर भी हैं और पहली मुलाकात ओलाफ शोल्स के साथ पीएम मोदी की होने वाली है। ऐसे में आज का दिन बेहद अहम माना जा रहा है और उनका ये दौरा ऐसे वक्त पर हो रहा है जब रूस यूक्रेन का युद्ध भी चल रहा है, तो ऐसे में क्या भूमिका निभाएगा भारत, इसी पर सबकी नजरें टिकी हुई है। लेकिन साथ साथ तीन यूरोपीय देश जाएंगे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। आज का उनका ये दौरा Germany का होगा। Germany में ओलाफ शोल्स के साथ उनकी मुलाकात होगी, उसके बाद आईजीसी की बैठक होगी, उसको भी वो संबोधित करेंगे। साथ साथ कई प्रवासी भारतीय वहां पर हैं, उनको भी वो संबोधित करने वाले हैं। और ऐसे में कल डेनमार्क वो जाएंगे और डेनमार्क के बाद अंतिम पड़ाव उनका फ्रांस होगा, फ्रांस वो पहुंचेंगे। और इस वक्त जसप्रीत लगातार Berlin से हमारे साथ लाइव जुड़ी हुई हैं। जसप्रीत, क्या तस्वीर देख पा रही हैं आप वहां पर?
बिल्कुल देखिए शिवानी, पीएम मोदी मोदी के आने का इंतजार हो रहा है। ये होटल है, यहाँ पर देखिए अब किसी को भी जाने की अनुमति नहीं है क्योंकि पूरा ये बंद किया जा रहा है। मैं एक बार करम आप तस्वीरें दिखा दीजिए, ये रेड कारपेट बिछ चुका है, यहीं से इधर से ही पीएम मोदी की एंट्री होगी और अंदर स्वागत समारोह होगा। अगर हम दूर से आपको बाहर से तस्वीरें दिखा देते हैं तो आप अंदर देखिए कि पारंपरिक पोशाकों में जो प्रवासी भारतीय हैं उन्होंने साड़ी पहनी हुई है, पुरुषों ने कोट पैंट पहने हुए हैं और काफी ज्यादा उत्साहित है पीएम मोदी को लेकर के इसी इसी रेड कारपेट से यहाँ से पीएम मोदी अंदर जाएंगे। उसके बाद यहाँ पर एक फोटोशूट भी होने वाला है। और मैं आपको दिखा दूं कि ये देखिए जो ये होटल है इसके पास ये गेट काफी ज्यादा ऐतिहासिक है। यहाँ से कुछ किलोमीटर के फासले पर फेडरल चांसलरी है जहां पर ओलाफ शोल्स के साथ पीएम मोदी की मुलाकात होने वाली है। ये दौरा कई मायनों में खास है। एक तो 2022 में पीएम मोदी का पहला विदेश दौरा है। दूसरी सबसे अहम बात यह कि पीएम मोदी की जो छवि है काफी पॉपुलर है और लोगों में एक उम्मीद जगी है कि क्या पीएम मोदी निर्णायक भूमिका निभाएंगे, क्योंकि इस वक्त काफी ज्यादा अस्थिरता है। मैं एक बार फिर से तस्वीरें आपको दिखा देती हूँ, हम आगे जाएंगे। ये देखिए कि आप ये अब हम आगे नहीं जा सकते हैं क्योंकि कुछ मिनट का इंतजार यहाँ पर और है। करम आप वहां से वो तस्वीरें दिखा दीजिए। यहाँ पर पूरे रूट को क्लियर कर दिया गया है, सिर्फ मीडिया का जमावड़ा है और ये पूरा रूट आप देख सकते हैं। यहाँ पर आप गाड़ियों की आवाजाही नहीं देख पाएंगे क्योंकि पीएम मोदी का काफिला किसी भी वक्त यहीं से आएगा, इसी रोड से पीएम मोदी का काफिला आएगा। या आप यहाँ पर आगे भारत का झंडा भी देख सकते हैं। काफी ऐतिहासिक होगा क्योंकि पिछले साल ही भारत और Germany ने अपनी डिप्लोमेटिक रिलेशंस के सत्तर साल पूरे किए हैं और जर्मन चांसलर जिनसे पीएम मोदी की पहली फेस टू फेस मुलाकात होगी। पिछले साल उन्होंने जीत दर्ज की है और सत्ता संभालने के बाद उनकी पहली मुलाकात होने वाली है पीएम मोदी से। ऐसे में काफी ज्यादा खास होगा जिसमें द्विपक्षीय मुद्दे होंगे, क्षेत्रीय मुद्दे होंगे, इसके अलावा वैश्विक मुद्दे होंगे। और ये आप देखिए कि Berlin एयरपोर्ट पर तो कुछ देर पहले पहुंचे थे, लगभग अगर हम बाय रोड आते हैं तो 40 मिनट लगते हैं Berlin एयरपोर्ट से यहाँ पर पहुंचने में होटल एडोल के बाहर। और ये आप देखेंगे पूरी रोड खाली है, किसी को भी आने की अनुमति नहीं है। काफी ज्यादा सिक्योरिटी है क्योंकि पीएम मोदी यहाँ पर पहुंच रहे हैं और अंदर जो भारतीय डेलीगेशन है वो तैयार है। पूरे पारंपरिक रीति रिवाजों के साथ ही पीएम मोदी का स्वागत होगा। ये पूरी जो सड़क है इसी सड़क से आएंगे। करम आप इस तरफ दिखा दीजिए। और देखिए ये यहाँ का काफी ज्यादा फेमस गेट है, ब्रांबर्ट गेट इसे हम कहते हैं, वो आप देखेंगे पीछे। और ये अगर आप रूट देखेंगे तो पूरा खाली हो चुका है, सिर्फ यहाँ पर मीडिया का जमावड़ा है, मीडिया जो पूरी कवरेज कर रहा है। और यहाँ पर भारतीय मीडिया तो मौजूद है, इसके अलावा जो विदेशी मीडिया है वो भी पहुंचा हुआ है क्योंकि इस पर सबकी नजरें टिकी हुई हैं। कल नॉर्डिक समिट जो डेनमार्क में होने वाली है उस पर सबकी नजरें टिकी हुई हैं क्योंकि अलग अलग देशों के जो नॉर्डिक समिट में जो तमाम देश शामिल हैं, पांच देश हैं, उनके राष्ट्राध्यक्षों से पीएम मोदी की मुलाकात होने वाली है। और ये आप देखिए ये रेड कारपेट सज चुका है, इसके अंदर अभी हमें नहीं जाने दिया जा रहा है। करम एक बार फिर से आप तस्वीरें दिखा दीजिए, वो गेट खुला है वो आप देखिए। वार्म welcome की तैयारी, इधर से ही पीएम मोदी अंदर जाएंगे और फिर उनका स्वागत होगा। कुछ लोगों से हमने पहले बातचीत भी की है, जो सबसे खास यहाँ पर रहने वाला है वो है कि भरतनाट्यम वो करने वाले हैं। और मैं प्रोग्राम पूरा आपको बता देती हूँ कि यहाँ पर कुछ देर पीएम मोदी रेस्ट करेंगे, उसके बाद लगभग साढ़े बारह बजे जो जब जब यहाँ का समय होगा, क्योंकि साढ़े तीन घंटे का अंतर है भारतीय समय और Berlin के समय में, दोपहर में उनकी जर्मन चांसलर से मुलाकात होने वाली है। उसके बाद एक वो business इवेंट को संबोधित करेंगे शाम के वक्त, और फिर इंडियन कम्युनिटी के लोगों को, ऐसा काफ़ी समय बाद हो रहा है जब प्रवासी भारतीयों से रूबरू होंगे पीएम मोदी, ये काफ़ी ज़्यादा खास हो जाता है। ये वो तस्वीरें हैं, देखिए सबका केंद्र बिंदु इस वक्त होटल एडलॉन है, होटल एडलॉन कैंपिंस्की, यहीं पर पीएम मोदी आने वाले हैं। और ये हम उस तरफ की तस्वीरें करम आप दिखा दीजिए, यहीं से काफिला किसी भी वक्त पीएम मोदी का आ सकता है। ये रोड को क्लियर कर दिया गया है, इस रोड पे यहाँ से काफिला पीएम मोदी का आएगा। कुछ ही समय का इंतजार और है, बस कुछ ही मिनट और, जब यहीं से पीएम मोदी अंदर जाएंगे। और यूरोप की अगर हम बात करें, काफी ज्यादा अहम हो जाती है यूरोप की यात्रा। जो तीन देश हैं जिसमें Germany का आज पहला पड़ाव है, दूसरा पड़ाव उनका कल डेनमार्क की राजधानी कोपेनहेगन, जहां पर खुद आ, डेनमार्क की प्राइम मिनिस्टर ने पीएम मोदी को इनविटेशन दिया। इसके अलावा वहां की क्वीन वो भी उनका कल वार्म welcome करने वाली है। नॉर्डिक देश जिसमें सबसे अहम है कि वो इतने खुश क्यों रहते हैं, वहां का जो रेशियो है वो इतना खुश रहने वालों में कैसे शुमार है, ये तमाम चीजें, बहुत सारी दिलचस्प चीजें कल वहां से निकल करके सामने आने वाली है। परसों इमैनुअल मैक्रो, ये सबसे अहम मुलाकात होगी क्योंकि पीएम मोदी ऐसे पहले ग्लोबल लीडर होंगे जो इमैनुअल मैक्रो से मुलाकात करने वाले हैं, तो ये बहुत ज्यादा दिलचस्प होगा, फेस टू फेस उनकी मुलाकात होगी। तीसरे दिन उनका थोड़ी देर के लिए पड़ाव पेरिस होगा। और जो पीएम मोदी ने निकलने से पहले जो ट्वीट किया, जो उनका पूरा प्रेस स्टेटमेंट आया है कि उन्होंने संकेत दिए हैं, जो इस वक्त रूस और यूक्रेन के बीच में युद्ध चल रहा है, यूरोप, पूरा यूरोप इस वक्त खिलाफ है रूस के, तो क्या पीएम मोदी अपनी निर्णायक भूमिका निभाते हैं, ये सबसे ज्यादा खास हो जाता है। ये बेहद दिलचस्प रहने वाला है आज का दिन, आज की मुलाकात। अगर हम देखें कि जो जर्मन के चांसलर हैं वो खुद कीव गए, यूक्रेन की राजधानी कीव गए, जहां पर उन्होंने मुलाकात की थी उसके बाद कीव के वहाँ पे जो प्रेसिडेंट है जेलेंस्की से, इसके अलावा रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन से भी उन्होंने मुलाकात की और ये बात की, लेकिन बातचीत नहीं निकल पाई।
जी।
ऐसे में जर्मन, Germany की अगर हम बात करें या डेनमार्क की अगर हम बात करें या फिर हम बात करें पेरिस की, तीनों देशों के राष्ट्राध्यक्ष इसमें बातचीत कर चुके हैं कि कोई हल निकाला जाए। पीएम मोदी की इसमें भूमिका अहम हो जाती है कि क्या वो एक शांति दूत के तौर पर उभरेंगे, उनकी जो स्वीकार्यता है वो काफी बड़ी है और पहले ही संकेत दिए हैं। तो ऐसे में आज का दिन बेहद दिलचस्प है। यही वो होटल है, यहीं से News18 India पर एक्सक्लूसिव तस्वीरें, सबसे पहले हम आपको तस्वीरें दिखा रहे हैं। ये रेड कार्पेट बिछ चुका है, यहीं से पीएम मोदी अंदर जाने वाले हैं, उनका स्वागत होगा और आज काफी खास हो जाता है क्योंकि सिक्योरिटी रीजंस की वजह से हम लोग अंदर नहीं जा पा रहे हैं। शिवानी।
जी बिल्कुल जसप्रीत, तस्वीर भी लगातार हम दर्शकों को दिखा रहे हैं। जब Berlin पहुंचे थे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, उनका ये दौरा बहुत अहम है क्योंकि यूरोप में दूसरा सबसे बड़ा बाजार कहा जाता है भारत को अमेरिका के बाद, तो ऐसे में अपनी शक्ति प्रदर्शन एक तरीके से आज।